ये रिकॉर्डिंग आपकी खिदमत में urduaudiobooks dot com की तरफ से पेश की जा रही है। urduaudiobooks dot com पर आप सुन रहे हैं Rasul Gamzatov की किताब मेरा दागिस्तान, आवाज़ Wajeh Ahmad Siddique. कुछ इस किताब के मकसद और इसके नाम के बारे में। वक्तन फ़वक्तन मैं तकरीबात की नवीद देती रहती हूँ, लेकिन मेरी आवाज़ में ख़बरदार रहने की गूंज भी हो सकती है। एक घड़ियाल पर लिखी हुई इबारत। इसका बाप भी मुखलिस और बहादुर था और ये भी बड़ा होकर मुखलिस और बहादुर बनेगा। ये बच्चा बाप के नाम पर दाग न लगने देगा। इसके बाप का खंजर दीवार पर आवेज़ां है और लोरियां वो कारनामे सुना रही हैं जो उसने अंजाम दिए। पालने पर एक कतबा। पहाड़ों के रहने वालों को दो चीज़ें सबसे ज़्यादा अजीज़ होती हैं, अपनी पापाख टोपी और अपने नाम की इज्जत। पापाख की लाज वही रख सकता है जिसके पास सर हो, और अपने नाम की इज्जत वही बरकरार रख सकता है जिसके दिल में शोलों जैसी हरारत हो। हमारे छोटे से घर की छत में गोलियों के कई निशान हैं। ये पिस्तौल की उन गोलियों के निशानात हैं जो अब्बा के दोस्तों ने आसपास की चट्टानों में बसेरा करने वाले उकाबों को ये इत्तला देने के लिए चलाई थी कि उनके यहाँ एक और भाई पैदा हुआ है। दागिस्तान में एक और उकाब का इजाफा हुआ है। पिस्तौल दाग देने या गोली चला देने से तो बेटा पैदा नहीं हो सकता, लेकिन यह हमारे यहाँ का रिवाज है कि बेटा पैदा हो तो बंदूक दागना चाहिए। अब्बा के एक दोस्त ने मेरे एजाज में दो बार गोली चलाई। पहली गोली का निशाना छत को बनाया गया, ये मेरी पैदाइश का ऐलान था। दूसरी गोली फर्श पर चलाई गई, ये उस वक्त जब मेरा नाम रखा गया। अम्मा ने मुझे बताया था कि मेरा नाम किस तरह रखा गया था। मैं अपने घर में तीसरा बेटा था। एक बेटी मेरी बहन भी थी, मगर ये मर्दों की बेटों की बात है। हमारे घर में पैदा होने वाले पहले बेटे का नाम उसकी पैदाइश से बहुत कबल ही लोगों को मालूम रहता था, क्योंकि रस्म के मुताबिक उसे अपने मरहूम दादा का नाम मिलना चाहिए। हमारे गांव में सभी को ये बात याद थी और सब कहते थे कि बहुत जल्द हमजा के घराने में एक और मोहम्मद आ जाएगा।
मेरे दादा के घर में बिल्लियों और कुत्तों को छोड़कर कभी कोई और चौपाया दाखिल न हुआ। उन्होंने शायद ही कभी कोई कंबल इस्तेमाल किया हो और गालिबन अंडरवियर का तो नाम भी न सुना होगा। दुनिया का कोई भी डॉक्टर इस बात पर फख्र नहीं कर सकता कि उसने कभी उनको देखा हो, उनके मुंह का मुआयना किया हो, उनकी नब्ज टटोली हो, उनसे लंबी और गहरी सांस लेने को कहा हो या उनके जिस्म की जांच की हो। हमारे गांव में उनकी पैदाइश और इंतकाल की सही तारीखें भी किसी को याद न थीं। अब्बा को बदनाम करने की गर्ज से लिखी तहरीर को अगर काबिल एतबार समझा जाए तो कहा जा सकता है कि मेरे दादा मोहम्मद अरबी ज़ुबान में कुछ शुद्ध-बुद्ध ज़रूर रखते थे। ये दादाजी का नाम था जो अब्बा के पहले बेटे मेरे सबसे बड़े भाई को मिला। अब्बा के एक चचा भी थे जिनका इंतकाल मेरे दूसरे भाई की पैदाइश से ज़रा ही पहले हुआ था। उनका नाम खेलची था। जब मेरे मंझले भाई ने जन्म लिया तो गांव वालों में मुसर्रत की एक लहर दौड़ गई। सबने कहा, लो दूसरा खेलची आ गया, हमारा खेलची फिर जी उठा। अगर इसके मकान पर कोई कौवा आ बैठे तो खुशी ही लाए, किसी मुसीबत की अलामत न साबित हो। खुदा करे ये बच्चा भी बड़ा होकर उतना ही शरीफुन नफ्स और नेक निकले जितना वो था जिसका नाम इसे दिया जा रहा है। मगर मेरी विलादत के वक्त कोई नाम ऐसा न बचा था जो मुझे मिल सकता। अब्बा के किसी अजीज या दोस्त का न तो उस ज़माने में इंतकाल हुआ था, न कोई दयारे गैर में जाकर गुम हुआ था कि उसका नाम मुझे दिया जा सकता था ताकि उस नाम की लाज रख सकूं। जब मैं पैदा हुआ तो अब्बा ने गांव के बड़े बूढ़ों को दावत दी कि वो जमा होकर मेरे लिए कोई नाम चुन दें। सभी लोग आए और इतनी संजीदगी और इत्मीनान से बैठ गए गोया किसी मुल्क की किस्मत का फैसला करने जा रहे हों। हर एक के हाथ में बलखार के कूज़ागरों के बनाए हुए बड़े से जाम थे। सारे ही जाम झागदार बोजा से लबरेज थे। सिर्फ एक शख्स का हाथ खाली था। ये गांव के सबसे मोमर बुजुर्ग थे, जिनके सर और दाढ़ी के बाल यकसर सफ़ेद हो चुके थे और जिनके चेहरे पर पैगंबरों जैसा नूर बरस रहा था। फिर बगल के कमरे से अम्मा दाखिल हुई और उन्होंने मुझे उन्हीं बुजुर्ग के हवाले कर दिया।
उधर मैं उनकी गोद में लहक रहा था, उधर अम्मा उनसे कह रही थी, मोहतरम बुज़ुर्ग, आपने हमारी शादी पर गीत गाए थे, कभी हाथ में पांदरो लेकर, कभी तंबूरा लेकर। आपके गीत बहुत ही पुरलुत्फ़ थे। अब जबकि मेरा बच्चा आपके हाथों पर है, आप कौन सा नगमा इनायत करेंगे? नेक दिल खातून, माँ की हैसियत में अब तू इसे गीत सुनाएगी। इसका पालना हिला हिलाकर फिर परिंदे और दरिया इसे गीत सुनाएंगे। यूं तो ये तलवारों और गोलियों से भी गीत सुनेगा, लेकिन सबसे अच्छा और ख़ूबसूरत तरीन गीत तो इसे इसकी दुल्हनी सुनाएगी। तो फिर आप इसका नाम रख दीजिए ताकि मैं, हमारा सारा गांव और सारा दागिस्तान इस नाम से वाकिफ़ हो जाए जो इसके लिए आप इस वक्त तजवीज़ करेंगे। उस बुज़ुर्ग इंसान ने मुझे अपने हाथों पर ऊपर उठाया और कहा, लड़की का नाम ऐसा होना चाहिए कि उसमें सितारों जैसी चमक और फूलों जैसी महक हो, लेकिन मर्द के नाम में तलवार की झनकार या किताबों के इल्म दानिश का इजहार होना चाहिए। मैंने किताबों में बहुत से नाम पढ़े हैं और तलवारों की झनकार ने भी मुझे बहुत सारे नाम सिखाए हैं। मेरी किताबें और मेरी तलवारें इस वक्त मुझसे सरगोशी कर रही हैं और इस सरगोशी में एक ही नाम गूंज रहा था, वो है रसूल। फिर उस बुजुर्ग ने, जिसके चेहरे पर पैगंबरों जैसा नूर था, झुककर मेरे एक कान में सरगोशी की, रसूल, और फिर दूसरे में बुलंद आवाज से ऐलान किया, रसूल। फिर उन्होंने रोते हुए बच्चे को माँ के हवाले किया और उन्हें नीज़ वहां बैठे दूसरे लोगों को मुखातिब करते हुए कहा, ये लो, ये रसूल है। पूरे घर पर छाई हुई खामोशी ने मेरा ये नाम कबूल किया। फिर दूसरे बड़े बूढ़ों ने अपने जाम खाली किए, मूछों को हाथ की पुश्त से पोंछते हुए हूं कहकर बुजुर्ग की तायीद की। हाँ, पहाड़ों में रहने वालों को दो चीजें सबसे ज्यादा अजीज होती हैं, अपनी पापाख और अपना नाम। हो सकता है कि किसी के सर के लिए पापाख बहुत भारी हो, नाम भी भारी हो सकता है। मुझे महसूस होता है कि सफ़ेद बालों वाले उस बुजुर्ग ने, जो बड़े पढ़े लिखे थे और देश देश की सैर कर चुके थे, मेरे नाम के साथ एक ख़ास मानी और एक ख़ास मकसद वाबस्ता कर दिया था।
अरबी में रसूल के मानी होते हैं पैगाम्बर या एलची। सवाल यह है कि मैं किसका पैगंबर या एलची हूँ? मेरी नोटबुक से। बेल्जियम की बात है, मैं शायरों के एक इज्तिमा में शरीक था जो सारी दुनिया से यहाँ इकट्ठे हुए थे और मुख्तलिफ़ कौमों और मुल्कों की नुमाइंदगी कर रहे थे। जितने लोग भी स्टेज पर आए उन्होंने अपनी कौम, उसकी तहज़ीब, शायरी और उसके मुस्तकबिल की बात की। उनमें कुछ लोग ऐसे भी थे जो वतन से नहीं कहीं और से आए थे। मसलन हंगरी का एक शायर लंदन से आया था, एक एस्तोनियाई शायर पेरिस से आया था और एक पोलिस्तानी शायर सैन फ्रांसिस्को से। अब ये तो मुकद्दर का खेल था, ज़िंदगी की हवाओं का खेल था, जो उन लोगों को अपने साथ उड़ाकर मुख्तलिफ मुल्कों में दूर दराज समुंदरों और पहाड़ों के उस पार अपने वतन से हज़ारा मील दूर पहुंचा गई थी। मुझे सबसे ज़्यादा ताज्जुब एक शायर की तकरीर सुनकर हुआ, जिसने बड़े तमतराक के साथ ऐलान किया, साहिबो, आप लोग मुख्तलिफ मुल्कों से आए हैं, आप मुख्तलिफ कौमों की नुमाइंदगी करते हैं। यहाँ अकेला आदमी मैं हूँ जो न किसी मुल्क की नुमाइंदगी करता है, न किसी ख़ास कौम की। मैं सारे मुल्कों और सारी कौमों का नुमाइंदा हूँ। मैं शायरी का नुमाइंदा हूँ, मैं शायरी हूँ, मैं सूरज हूँ जो अपनी रोशनी से पूरी दुनिया को फैज़ पहुँचाता है। वो बादल हूँ जो खित्ते ज़मीन के गोशे गोशे पर बरसता है और ये नहीं सोचता कि उसकी कौम क्या है। मैं वो पेड़ हूँ जो दुनिया के हर गोशे में फूल फल सकता है। ये कहकर शायर स्टेज से उतर गया। बहुत सारे लोगों ने तालियां बजाईं। मैंने भी सोचा कि बात तो सही है, हम शायरों पर पूरी दुनिया की जिम्मेदारी है, लेकिन जिस शख्स को अपने वतन से प्यार न हो वो सारी दुनिया की नुमाइंदगी नहीं कर सकता। मेरे नज़दीक तो उस शख्स की मिसाल ऐसी है जो अपने वतन अजीज़ को छोड़कर किसी और जगह जा बसा हो, वहीं शादी कर ली हो और अपनी सास को माँ कहने लगा हो। मैं सासों का एहतराम करता हूँ, लेकिन माँ तो माँ ही होती है। अगर कोई आपसे पूछे कि आप कौन हैं तो आप उसके सामने अपने कागजात पेश कर सकते हैं, उसे अपना पासपोर्ट दिखा सकते हैं जिसमें आपसे मुतालिक सारी ज़रूरी इत्तलात मौजूद होती हैं। यही सवाल जब किसी कौम से किया जाए तो वो अपनी असनाद की सूरत में अपने साइंसदानों को, अपने अदीबों, अपने फनकारों और अपने मुदीरों को पेश करती है।
हर इंसान को इब्तिदाई शबाब से ये जान लेना चाहिए कि वो इस दुनिया में इसलिए आया है कि अपनी कौम की नुमाइंदगी करे और उसे इस फरीज़े की अदायगी के लिए तैयार रहना चाहिए। इसीलिए हर इंसान को एक नाम दिया जाता है, पापाख दी जाती है, खंजर दिया जाता है और पालने ही में उसे उसके वतन के गीत सुनाए जाते हैं। किस्मत मुझे जहां जहां भी ले गई, मैंने अपने आप को इस सरजमीन, इन पहाड़ों, इस गांव का नुमाइंदा समझा है, जहां मुझे पहली बार घोड़े पर जीन कसना सिखाया गया। मैं जहां भी रहा हूं, अपने आप को अपने वतन दागिस्तान का खुसूसी नुमाइंदा समझा है। लेकिन जब कभी मैं अपने वतन दागिस्तान वापस आया हूं तो मुझे ये महसूस हुआ है कि मैं मजमूई तौर पर पूरी इंसानी तहजीब का खुसूसी नुमाइंदा हूँ, सारे सोवियत मुल्क का, और यही नहीं पूरी दुनिया का सफ़ीर और खुसूसी नुमाइंदा हूँ। मेरे वतन तेरी तारीफ़ क्या बयान करूँ, हज़ार अज़्म है पर गीत गा नहीं सकता। ये मेरा दिल है कि सामान से भरे थैले, हज़ार चाहूँ लब इनके मिला नहीं सकता। मैं चाहता हूँ कि दुनिया पर एक नज़्म लिखूं, इसी ज़ुबान में जिसमें हज़ार गीत लिखे, मगर कुछ ऐसा है जैसे कि कोई कीसे ज़र, हज़ार चाहूँ ये मुझसे कभी भी खुल न सके। जब मैं सफ़र से लौटकर घर आता हूँ तो मेरे गांव के लोग मुझे घेर लेते हैं। मेरे घर की छत पर महफिल जमती है और मैं उनके तरह तरह के सवालों के जवाब देता हूँ। क्या तुम्हें दूसरे मुल्कों में हमारे देश का भी कोई आदमी मिला? अपने सफ़र में तुमने हमारे जैसे पहाड़ भी कहीं देखे? वतन से दूर कभी तुम्हें अपना घर भी याद आता है? अपने गांव का भी ख्याल आता था? क्या बैरूनी मुल्कों में रहने वाले हमारे बारे में भी कुछ जानते हैं? क्या उन्हें मालूम है कि हम भी उनकी दुनिया का एक हिस्सा हैं? मैं जवाब देता हूँ, बात यह है कि जब हम ही अपने बारे में ठीक ठीक नहीं जानते तो दूसरे कैसे जानेंगे। हमारी तादाद लगभग दस लाख है और ये सारे ही लोग चारों तरफ से दागिस्तान की पहाड़ियों में घिरे हुए हैं। हम दस लाख लोग हैं और चालीस मुख्तलिफ ज़ुबानें बोलते हैं। तो फिर तुम हमें हमारे अपने वजूद से वाकिफ़ कराओ और दूसरे लोगों को जो दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों में रहते हैं हमारे वजूद का एहसास दिलाओ। सदियों से हमारी तारीख तलवारों और खंजरों से लिखी जाती रही है अब इन किरदारों को ऐसी ज़ुबान अता करो जिसे सभी लोग समझ सकें। तुम जो सदा के गांव में पैदा हुए हो, अगर तुम ये काम न अंजाम दोगे तो फिर कौन अंजाम दे सकेगा? अपने अफकार को चुने हुए गोलों की सूरत दो, जिनमें तमाम घोड़े एक दूसरे के बराबर हों, कोई किसी लिहाज से दूसरे से कम न हो। फिर उन्हें अपने सफ़ात के पाकीज़ा मैदानों में छोड़ दो। अपने अफकार को सरासीमा घोड़ों और डरी सहमी भैंसों की तरह इन सफ़ात से गुजरने दो। अपने ख़यालात छुपा कर न रखो। अगर तुमने ऐसा किया तो भूल जाओगे कि तुमने उन्हें कहाँ रखा है। बिल्कुल उस कंजूस की तरह जो अपना ख़जाना कहीं दफन कर देता है, कुछ दिन बाद भूल जाता है कि उसने अपना सरमाया कहाँ दफन किया और यूं महज लालच में अपना सब कुछ गंवा बैठता है। लेकिन अपने ख़यालात दूसरों के हवाले भी न करो। बच्चों को खिलौने के बजाय खेल के लिए कोई कीमती और नाजुक औजार नहीं दे देना चाहिए। बच्चा उसे खो देगा, तोड़ देगा या अपने हाथ जख्मी कर लेगा। तुम्हारे घोड़े की आदतें तुमसे ज़्यादा बेहतर कोई और नहीं जान सकता।